कंसीडर द सेल देखिए एक सेल नोटेशन दिया हुआ है साल्ट ब्रिज हो गया वगैरह वगैरह, और ये रिडक्शन पोटेंशियल्स दिए हुए हैं एफ़ के, ये और ये हो गया आपका हाइड्रोजन का ऑब्वियसली ज़ीरो होगा। ये बेसिकली दिया हुआ भी नहीं होता, तब भी हम ज़ीरो ही मानते हैं at 298 kelvin standard conditions में। If the potential of the cell is this the ratio of concentration of ये और ये इज़ फ़िलहाल इसको आप ये देखिए, ऐसे क्वेश्चंस काफ़ी बार रिपीट हो चुके हैं। 2018 एडवांस में भी एकदम सिमिलर क्वेश्चन आया था, बस उसमें हल्की सी वैल्यूज़ चेंज थी। तो देखिए एडवांस के क्वेश्चंस भी रिपीट होते हैं मेंस में। अब ये आपको पता होना चाहिए गाइज़ कि जो ये सॉल्ट ब्रिज से लेफ़्ट साइड वाला पोर्शन होता है, ये ये होता है हमेशा एनोड वाला। और जो सॉल्ट ब्रिज से राइट साइड वाला पोर्शन होता है, वो होता है आपका कैथोड वाला। ओके बाय कन्वेंशन देखिए कैथोड पे हमेशा होगा आपका रिडक्शन और एनोड पे होगा आपका ऑक्सीडेशन। ओके सो अब इनकी अलग से रिएक्शन बना दे। देखिए एट जो एनोड आपका चल रहा है रिएक्शन वो क्या है? H2 कन्वर्ट हो गया H पॉजिटिव में, दिख रहा है? ये तो प्लेटिनियम रोड्स होते हैं, जब भी कोई गैसेस है, है आपका तो प्लेटिनियम रोड्स लेते हैं ना, इनर्ट रोड्स होते हैं, इनका कुछ मतलब नहीं है। और एट कैथोड जो आपकी रिएक्शन हो रही है वो हो रही है Fe3 plus convert हो रहा है Fe2 plus में, करेक्ट। अब इसको बैलेंस आउट करना है पहले हमें। तो देखिए बैलेंसिंग के लिए मैंने आपको क्या बताया था कि सबसे पहले तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अलावा सारे जो एलिमेंट्स है वो बैलेंस कर लें। तो अगर यहाँ Fe है, Fe है तो बैलेंस हो रहा है। ओके गाइज, अच्छा एक चीज और देखिए, क्योंकि इस क्वेश्चन में H पॉजिटिव और हाफ H2 का दिया हुआ है जीरो और उसका ओवरऑल भी जीरो होता है, तो लेट जस्ट से कि यहाँ पे आप हाफ H2 ही ले लें, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे भी दिया हुआ है और H हो, क्योंकि कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए बाद में, ठीक है। तो हाफ H2 ने जब एक इलेक्ट्रॉन लूज किया होगा तो ये क्या बना होगा, H पॉजिटिव. सिमिलरली जब Fe3 पॉजिटिव ने एक इलेक्ट्रॉन गेन किया होगा तब ये Fe2 पॉजिटिव बन गया, करेक्ट। तो अब ओवरऑल रिएक्शन क्या हो जाएगी, half H two plus F E three plus, electron से इलेक्ट्रॉन कट गया, H positive plus F E two plus, यहाँ पे जो N जो हो गया आपका ट्रांसफर होने के लिए वो हो गया वन, एक इलेक्ट्रॉन हो रहा है। अब रिएक्शन में पूछा हुआ है कि रेशियो ऑफ कंसंट्रेशन E हो गया। देखिए अगेन सेम यहाँ पे हो गया N की वैल्यू वन, तो इसको अभी फिलहाल हटा, इसको अभी यहाँ लिख देते हैं। नर्स्ट इक्वेशन की क्या हो गया, E cell equals to E naught cell minus zero point zero five nine upon N. देखिए zero point zero five nine मैंने डायरेक्ट लिख लिया, क्यों, क्योंकि two point three zero three R T upon F N F वाला है ना, ये वाला पूरा वही बैठ जाता है, तो इसलिए मैंने डायरेक्ट लिख दिया, तो कंफ्यूज मत हो। इनटू लॉग ऑफ प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन अपॉन आपका रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन। अब वैल्यू लिखनी शुरू कर दीजिए बस। देखिए तो वैल्यू का मतलब क्या हो गया, इसमें ई सेल दिया हुआ है point seven one two, point seven one two हो गया, ठीक है। ई नॉट सेल क्या है, देखिए ई नॉट सेल क्या होता है, ई नॉट कैथोड minus E naught of जो एनोड पे हो रहा है, ठीक है, minus zero point zero five nine, N की वैल्यू क्या आती है? वन आ गई थी हमारी, और लॉग ऑफ यहाँ पे क्या हो जाएगा? Fe2+ का concentration H ion concentration divided by Fe3+ का कंसंट्रेशन, और H2 है, गैस है, तो यहाँ पे प्रेशर ले लेंगे, प्रेशर ऑफ H2 की पावर हाफ। यहाँ पे समझ में आया आप तो? ओके, सो अब यहाँ पे इतना अगर आपको समझ में आ गया, ई कैथोड क्या दिया हुआ है, ई कैथोड पे क्या होता है हमेशा रिडक्शन, तो ये हो गया रिडक्शन वाला point seven seven one. Okay, जो जीरो पॉइंट वन टू हो गया तो ई ये zero point seven seven one minus anode पे क्या आता है, ये ऑक्सीडेशन हो रहा था और ये जीरो है, तो देखिए ये रिडक्शन पोटेंशियल दिए हुए हैं जीरो, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एनोड पे क्या हो रहा था ऑक्सीडेशन, तो जीरो ही हो जाएगा, ठीक है, minus zero point zero five nine, तो log of F E two plus into H ion, H ion क्या दिया हुआ है वन, सो ये हो गया one divided by F E three plus pressure of H two क्या दिया है वन atm। देखिए वन atm दे दे, वन बार लिख ले तो लगभग सेम ही वैल्यूज होती है, तो वन ही मान ले करें, तो ये वन हो गया, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा सोल्व करके log of F E two plus divided by F E three plus equals to क्या हो जाएगा, zero point seven seven one minus zero point seven one two divide by ये हो गया zero point zero five nine, और पूरे को सोल्व करोगे आप तो आ जाएगा वन। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो F E two plus upon F E three plus, देखिए कंसंट्रेशन है गाइस, अगर मिस कर दे तो दिक्कत ना करें, टेन टू पावर वन यानी टेन। तो ओवरऑल क्या होगी ratio of concentration of two plus three plus, answer is ten. तो I hope guys आपको समझ में आया होगा।